नमो नमः साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल HP SANSKRIT में। साथियों, एक बार फिर से आपके समक्ष जो हम पूर्व में संस्कृत प्रश्नावली स्वरूप में प्रश्नोत्तर हल कर रहे थे, जो हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत होने वाली टेट से संबंधित, कमीशन से संबंधित और राज्य स्तरीय स्वरूप में होने वाली और आपके लिए प्रादेशिक स्वरूप में होने वाली परीक्षाओं में NET और SET के लिए यह जो आपके लिए प्रश्नावली स्वरूप है सभी के लिए लाभ रूप में रहेगी। इससे पूर्व हम 11 भाग हल कर चुके हैं। आज ये हमारी प्रश्नावली स्वरूप ये संख्या में 12वीं प्रश्नावली है, जिसके अंतर्गत हम आज भी इसी तरीके से पूर्व की भांति प्रश्नोत्तर हल करेंगे। साथियों, पूर्व की जो हमारी प्रश्नावली रही थी उसमें हमने 30 प्रश्नों को हल किया था और 4 प्रश्न आपके लिए छोड़े थे संख्या में, तो वहीं से ही इन प्रश्नों को हल करना शुरू करेंगे। इससे पूर्व आप सभी को बता दिया जाए, इन प्रश्नावलियों के स्वरूप में जो आपको अंत में प्रश्न पूछे गए, इनके 4 से 5 अभ्यर्थियों ने ही केवल उत्तर दिए हैं, जिनमें सभी प्रश्नों के जो उत्तर दिए थे प्रश्न संख्या 31 से 34 तक, और बीच में 2 प्रश्न और पूछे गए थे तो वो पलक शर्मा ने दिए हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो इन प्रश्नों के उत्तर राखी मैम ने भी दिए हैं, और इसी के साथ साथ अगर बात करें तो बीना शर्मा जी ने इसका उत्तर दिया है, राखी जी ने तो सभी के उत्तर ही दिए हैं। और इसके साथ साथ एक और बंधु हैं अमुक नाम से, तो उन्होंने भी इन प्रश्नों के उत्तर दिए हैं। तो इन सभी को बहुत बहुत शुभाशीष, इन सभी ने जो इन प्रश्नों के उत्तर दिए हैं। तो पहले इन्हीं प्रश्नों को देखते हैं, शेष अग्रिम प्रश्नों को इसके पश्चात हल करेंगे। सबसे पहला प्रश्न है, वासवदत्ता किसकी रचना है? तो वासवदत्ता साथियों सुबंधु की रचना है, तो इस तरीके से इसका सी भाग आंसर सही रहेगा। अग्रिम प्रश्न है यहाँ पे, बाणी बाणौ भबूव यह उपाधि किसने दी है बाणभट्ट को? तो साथ ही गोवर्धनाचार्य के द्वारा दी गई है, तो इस तरीके से ए विकल्प इसका सही रहेगा। अग्रिम प्रश्न है, इसमें पूछा गया था कि अंबिका दत्त की रचना का आधार कौन से व्यक्तित्व पर है? तो अंबिका दत्त व्यास की रचना है शिवराज विजयम, तो छत्रपति शिवाजी पर आधारित है, तो बी भाग इसका आंसर सही रहेगा। अग्रिम प्रश्न को देखिए, पूछा गया है भारत चंपू किसकी रचना है? तो भारत चंपू अनंत भट्ट की रचना है, इसका डी भाग आंसर सही रहेगा। तो साथियों ये इन चार प्रश्नों के जो सही विकल्प थे वो ये थे। आगे चलते हैं, आज के प्रश्नों को हल करना शुरू करते हैं। पहला प्रश्न साथियों यहाँ पे है, विष्णु सूक्तस्य ऋषि ही अस्ति, अर्थात विष्णु सूक्त के ऋषि कौन है? साथियों बात की जाए विष्णु सूक्त की तो ऋग्वेद के प्रथम मंडल का एक सौ चौवन ये सूक्त है। अगर इसके अंतर्गत बात करें तो इसके देवता जो हैं भगवान विष्णु स्वयं है, भगवान विष्णु इसके देवता हैं और इसके अंतर्गत छंद जो प्रयोग हुआ है तो वह त्रिष्टुप छंद का इसमें प्रयोग हुआ है। और अंत में अगर बात करें इसके अंतर्गत जो हमसे प्रश्न पूछा है ऋषि के संदर्भ में, तो इसके अंतर्गत जो ऋषि हैं वो है दीर्घतमा। इस तरीके से ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अग्रिम प्रश्न जो है यह भी विष्णु से ही संबंधित है। इसमें पूछा गया है त्रिधा निदधे पदम इति केन सह संबंधयते, कि ये जो मंत्रांश है यह कहाँ से लिया गया है, ये यहाँ पे प्रश्न पूछा गया। तो साथियों बात की जाए तो ये भी विष्णु सूक्त का ही एक भाग है। विष्णु सूक्त का प्रथम मंत्र इसी में ही आता है। इसकी प्रथम पाद है इदम विष्णुर इदम इदम विष्णुर्वि चक्र में तेधा त्रेधा निदधे पदम। इसके अंतर्गत बताया गया विष्णु के सर्वव्यापी स्वरूप को यहाँ पे बताया गया है, जिन्होंने त्रिधा तीन निदधे पदम तीन पपादों में ही सारी सृष्टि को इन्होंने नाप लिया था, जिसमें भूमिलोक, अंतरिक्ष लोक और द्युलोक का यहाँ पे वर्णन त्रिधा स्वरूप में, तीनों स्वरूपों में यहाँ पे वर्णन आया है। तो इसका आंसर विष्णु सूक्त रहेगा। अग्रिम प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगले प्रश्न में पूछा गया है चरैवेति चरैवेति इति वाक्यांशे कस्मिन् ग्रंथे अस्ति। यह जो वाक्यांश है ये कहाँ पे आता है? तो साथ ही ऐतरेय ब्राह्मण के अंतर्गत यह वर्णन आता है, चलते चलो बढ़ते चलो इत्यादि। आपके लिए यहाँ पे प्रश्न छोड़ रहा हूँ, चरैवेति चरैवेति ये जो है ध्येय कहाँ का ध्येय वाक्य है, ये आप सभी के लिए प्रश्न है। ये किस संस्था का ध्येय वाक्य है, ये आपके लिए प्रश्न रहा। हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत ही एक संस्थान है जहाँ का ये ध्येय वाक्य है, तो आपने इसका उत्तर बताना है साथियों। अग्रिम प्रश्न को देखिए, पूछा गया है अधो अंकिता नाम समीचीनाम तालिकाम चिनुत, कि नीचे दिए गए के अंतर्गत इनकी तालिका को आपस में चुनिए। जैसे कहा है ब्रह्मचारी सूक्त, मैत्रायणी आरण्यक, अथेदम भस्मांतम शरीरम और शिक्षा, ये कहाँ से लिए गए हैं? ब्रह्मचारी सूक्त की बात करें साथियों तो ये अथर्ववेद के ग्यारहवें कांड के अंतर्गत है। ये जो अथर्ववेद का ग्यारहवां कांड है ये अथ ब्रह्मचारी सूक्त के स्वरूप में है। अगर इस तरीके से देखें पहले का दो ऑप्शन, तो ये हमारे दो एलिमिनेट हो गए। अगला देखिए मैत्रायणी आरण्यक, तो तैत्तिरीय और मैत्रायणी ये जो अरण्य है कृष्ण यजुर्वेद के अंतर्गत आते हैं, तो दो और तीन, इस तरीके से हमारा डी विकल्प इसमें सही रहेगा। डी विकल्प इसमें सही रहेगा। अग्रिम प्रश्न को जैसे इसी में देख लीजिए, अथेदम भस्मांतम शरीरम, ये जो शरीर है भस्मांत स्वरूप में ईशावास्योपनिषद और शिक्षा घ्राणंतु वेदस्य, यह भी यहाँ पे वर्णन आता है। इस तरीके से हमारा इसका डी भाग सही रहेगा। अग्रिम प्रश्न को देखिए, पूछा गया है, इनके अंतर्गत भी मिलान के स्वरूप में पूछा गया है, मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव, ये तैत्तिरीय उपनिषद का है। असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्युर्मा अमृतम गमय। अगर इस तरीके से देख रहे हैं तो हमारा पहले का दूसरा भाग यहीं से ही साथियों विकल्प स्वरूप में आपका आंसर सही बन जा रहा है। इसके अलावा दासोपर्णा सयुजा सखाया समानम वृक्षम वृक्षम परिसस्व जाते इत्यादि, ये यहाँ का है मुंडकोपनिषद का। और तत्वमसि महावाक्य है छांदोग्य उपनिषद का, तो ए भाग इसमें सही रहेगा, ये इसका विकल्प सही है। अग्रिम प्रश्न की तरफ चलते हैं। पूछा गया है महर्षि दयानंद कस्य भाष्यकारो अस्ति। महर्षि दयानंद जो हैं किस वेद के भाष्यकार हैं? तो साथियों ये शुक्ल यजुर्वेद के हैं, तो यजुर्वेद स्वरूप इसका आंसर सही रहेगा। ये आधुनिक भाष्यकार स्वरूप में ही इनका नाम आता है। अगला प्रश्न वेदांग स्वरूप से पूछा गया है, वेदस्य मुखम किम अस्ति? तो मुखम व्याकरणम स्मृतम। ये पाणिनि शिक्षा का श्लोक संख्या इकतालीस और बयालीस है, इसके अंतर्गत इसका वर्णन आता है। छंदः पादौ तु वेदस्य हस्तौ कल्पोत पठ्यते, ज्योतिषम अयनम चक्षु नृत्तम श्रोत्रमुच्यते, शिक्षा घ्राणं तु वेद मुखम व्याकरणम स्मृतम तस्मात् सांगमिदत्येव ब्रह्मलोकम महीयते इत्यादि ये श्लोक है वहाँ का। अगले प्रश्न पूछा गया है किम सत्यमस्ति, इनमें से सत्य क्या है? जैसे पूछा है श्रीमद् भगवद गीता अस्ति ऋग्वेदस्य आदिम सूक्तस्य व्याख्या। नहीं, तो बोला कि ऋग्वेद जो श्रीमद् भगवत गीता है उसमें ऋग्वेद के आ पहले सूक्त का आदि सूक्त मतलब पहला सूक्त अग्नि सूक्त का वर्णन आता है, नहीं उसमें ऐसा वर्णन नहीं है, तो ये गलत है। अगला कहा है प्रातिशाख्यस्य लेख्यकारो हो पाणिनि। बोले प्रातिशाख्य की बोला गया है कि प्रातिशाख्य की रचना जो है पाणिनि ने की है, नहीं प्रातिशाख्य हर एक वेद का अलग अलग है, अलग अलग उसके निर्माता है, यह भी गलत है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, अगला इसका विकल्प है, बोला गया है यजुर्वेद संति विंशति अध्याय, यजुर्वेद में बीस अध्याय हैं, नहीं चालीस अध्याय हैं, यह भी गलत हो गया। डी भाग बोला गया है, तो देखिए तीन गलत हो गए, एलिमिनेशन मेथड से चौथा सही हो जाएगा, ये तो सीधा आंसर बन रहा है, लेकिन प्रश्न भी पढ़ लीजिए, इसका विकल्प स्वरूप है इस प्रश्न में ही वेद भाष्यकारो अस्ति आचार्य सायणाचार्य। हाँ बिल्कुल सही, वेदों के भाष्यकार कौन है? आचार्य सायणाचार्य हैं, बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है माता भूमि पुत्रो हम पृथिव्या, ये कहाँ से लिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है साथियों, ये अथर्ववेद के बारहवें कांड के अंतर्गत पहला ही सूक्त है, उसके अंतर्गत ये मंत्रांश आया है। इन अगले प्रश्न पूछा गया है इनमें से सत्य है, यह फिर से उसी तरीके का सवाल है, पूछा गया है शुनःशेप आख्यानम अस्ति कौशिक की ब्राह्मणे, कि शुनःशेप आख्यान जो है ये कहाँ पे है? तो ये कौशिक की ब्राह्मण में है, नहीं, शुनःशेप का आख्यान जो है ये ऐतरेय ब्राह्मण में है, इस तरीके से ये आपका गलत है। अगला नचिकेतसः कथा अस्ति ऋग्वेदे, नचिकेता यम नचिकेता संवाद कहाँ है? तो बोला ऋग्वेद में नहीं, ये यहाँ नहीं आता है, ये कृष्ण यजुर्वेद का भाग है। कर्मकांडम चर्चितम आरण्यकेषु, बोला कि कर्मकांडों के अंतर्गत कर्मकांड विषय कहाँ आरण्यक में भी वर्णित है, नहीं, ये ब्राह्मण भाग में वर्णित है, तो यह भी गलत है। डी भाग है ऋग्वेदस्य प्रथम शब्दो अस्ति अग्निम, बिल्कुल सही, अग्निम मीले पुरोहितम इत्यादि। इसमें पहला शब्द क्या है ऋग्वेद का, तो अग्निम ही है। वर्ण पूछा जाए तो अ है, सूक्त पूछा जाए तो अग्नि सूक्त है। तो ये सब विषय आपको याद होने चाहिए। अगर शब्द पूछा गया तो अग्निम, वर्ण पूछा गया अ, और सूक्त पूछा गया तो अग्नि। साथियों मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको इसी तरीके से ही देखने को मिलेंगे। स्तर अब आगे से आगे बढ़ता जाएगा तो होंगे चाहे बेसिक ही, लेकिन घुमा फिरा के जब प्रश्न पूछे जाएंगे तो इसी पद्धति के प्रश्न रहेंगे। इन्हीं के लिए आपको भविष्य में साथियों देखो, सीधे सीधी बात एक यही है कि 200 प्लस आपकी वैकेंसीज आ रही हैं, तो आपको जस्ट एक वैकेंसी के लिए लड़ना है और इस तरीके से लड़ना है कि ये अपनी बनानी है। आपको और कुछ नहीं देखना है कि आ, बाकी एक सौ निन्यानवे भी तो हैं। संख्या बल को देख के मत चलिएगा, अपने लिए देखिएगा। यही मेरा भी एक, आप सभी के लिए यही एक दायित्व बनता है बताना कि केवल अपने लिए लड़िए, दूसरों के लिए आप इस विषय में सोच छोड़ दीजिए कि आप एक साथ होकर के पढ़ेंगे। साथियों लड़ना तो देखिए एक और चीज़ है, तीन घंटे की परीक्षा है, तीन घंटे में आपने कैसी परीक्षा लड़ी वो मायने रखता है। बाकी सब जितना भी अध्ययन करते हैं आप, हर कोई अपने अपने अनुरूप करते हैं, लेकिन जो तीन घंटे की जो आपकी या दो घंटे की जो भी परीक्षा समय रहता है उसमें जो आप लड़ते हैं, अपने लड़ते किससे हैं तो अपनी इंद्रियों से, अपने मन से, वो वहाँ पे संयम इत्यादि चाहिए। परीक्षा के साथ साथ अध्ययन हर कोई करता है, लेकिन आत्म संयम के रूप में जो चलता है वही आगे परीक्षा को भी हल कर पाता है अच्छे से। अगले प्रश्न को देखिए, पूछा गया है ऊह खरवपि इति प्रयोजनम अस्ति। बोला कि इनमें से जो ऊह है यह भी एक प्रयोजन है, किसका है? तो साथियों जो व्याकरण विषय है उसके अंदर महाभाष्य के रचयिता जो पतंजलि हैं, इन्होंने व्याकरण के पांच प्रयोजन बताए हैं मुख्य, उन्हीं में ही दूसरे नंबर पे आता है उह, रक्षा, उह आगम, लघु, असंदेह, इस तरीके से आते हैं। तो दूसरे नंबर पे उह आता है कि जो अज्ञातार्थ विषय है उसको प्रकाशित करने के लिए उह शब्द का प्रयोग हुआ है। और गौण स्वरूप में पूछा जाए तो गौण स्वरूप में पतंजलि के अनुसार ग्यारह प्रयोजन है व्याकरण इत्यादि स्वरूप में वहां बोले गए हैं। अगले प्रश्न को देखिए, प्रश्न संख्या बारह के अंतर्गत बोला गया है वेद कालस्य निर्धारण भारत ज्योतिष परंपरा केन परिपालिता। वेद, वेदों के काल को ज्योतिष के साथ जोड़ करके किसने बताया है? तो यह बताया है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक आदि स्वरूप, बाल गंगाधर तिलक को माना जाता है। तो बारह का ए भाग सही रहेगा। अगला प्रश्न है किम सत्यमस्ति, इनमें से सत्य कौन सा है? जैसे देखते हैं पहले प्रश्न को पूछा गया है महर्षि दयानंद। तो महर्षि दयानंद जो थे ये थे यजुर्वेद के, तो इसका यहाँ पे इन्होंने गलत बताया है, यह गलत हो गया। महर्षि रमण, महर्षि रमण जो थे ये अद्वैत के थे साथियों। किसके थे? अद्वैत के। तो ये तांडे ब्राह्मण इसमें आएगा ही नहीं, अद्वैत के हैं तो इसमें है नहीं है, होते अद्वैत ये उपनिषद आदि स्वरूप में हो सकते थे। यास्क, तो यास्क जो है ये निरुक्त के प्रातिशाख्य के नहीं है। मैंने आपको पहले कहा कि या जो प्रातिशाख्य विषय हर एक वेद के अलग अलग हैं। और छंद शास्त्र कौन है? तो साथियों छंद सूत्र के ही पिंगलाचार्य हैं, तो इस तरीके से डी भाग इसका सही रहेगा, शेष सभी गलत हैं। अग्रिम प्रश्न को देखिए, मिलान के स्वरूप में पूछा गया है। जैसे इसके अंतर्गत आया प्रभाकर, प्रभाकर जो है साथियों अख्याति के हैं, ठीक है जी। अगला देखिए, शंकर के विषय में बोला गया है, तो शंकर जो है ये अनिर्वचनीय स्वरूप में आते हैं, शंकराचार्य जो है अनिर्वचनीय स्वरूप में आते हैं। अगले कुमारिल भट्ट ये विपरीत ख्याति के हैं और गौतम न्याय के हैं अन्यथा ख्याति में। अगर इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो इसके अंतर्गत विकल्प बी जो है सही रहेगा। इस तरीके से साथियों आपको प्रश्न जो है मिलान स्वरूप में आगे की परीक्षाओं में आ सकते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह न्याय से पूछा गया है, पूछा गया है कारणे कारणे कार्यपत्या कारणे कार्यपत्य सत्यम को जनक। इसमें कौन जो है कारण के कारण के साथ कार्य के असत्य स्वरूप में जो जनक बताया गया है। तो यहाँ पे साथियों घट रूप प्रति कपाल रूपम, घट रूप जो है कपाल रूप के रूप में, ये इसका विकल्प सी से है सही रहेगा। सांख्य दर्शन, सांख्य जो आपका शास्त्र है इसमें पूछा गया है सर्ग कतिविध, सर्ग के कितने प्रकार हैं। तो साथियों सांख्य दर्शन में दो प्रकार के सर्ग बताए गए हैं, एक है आपके भौतिक और दूसरा है आपका बौद्धिक। इस तरीके से आपने याद रखना है। अगले प्रश्न की तरफ पूछा गया है ज्ञातता पदार्थ केन स्वीकृतः, ज्ञातता पदार्थ को कौन स्वीकार करता है। तो साथियों आप सभी को बता दिया जाए कि जो मीमांसा है और मीमांसा में जो कुमारिल भट्ट हैं वो ज्ञाततावाद को मानते हैं, ज्ञातता पदार्थ को मानते हैं। तो इस तरीके से प्रश्न संख्या सत्रह का सी भाग सही रहेगा। अग्रिम प्रश्न में पूछा गया है असमवाय कारणात् कारण नाशात् कस्य नाशो भवति, असमवाय कारण के नाश से किसका नाश होता है। तो साथियों असमवाय कारण से द्रव्य का नाश होता है, असमवाय कारण के नाश होने से द्रव्य का, द्रव्य गुण कर्म समान समवे वो जो है उसमें पहला जो द्रव्य स्वरूप उसका असमवाय कारण से नाश हो जाता है। अगले प्रश्न में पूछा गया है त्रिवृतकरणम केशाम भूतानाम प्रतिपादिता। तो जो त्रिवृतकरण स्वरूप बोला गया है ये जो आपके अंतिम अवस्था स्वरूप बनती है जिसमें पृथ्वी बनती है, तो ये पहले कट गए, पृथ्वी के बाद जो आता है वो जल आता है, जल के बाद तेज आता है। ये भी देखो पृथ्वी जल से, लेकिन लास्ट में वायु बोल दी, ये गलत है, ए भाग इसका सही रहेगा। अग्रिम प्रश्न को देखिए, पूछा गया है कि इनमें मिलान करने के लिए कहा गया है। जैसे परिणामवाद आदि स्वरूप जो है ये किसका है, तो ये सांख्य का है। तो अगर इस तरीके से देखेंगे तो यहाँ पे बी भाग बी इसका सही रहेगा। अगर यहीं से सीधा बन जा रहा है। आरंभवाद हमने अभी जाना, पीछे अभी आया था। विवर्तवाद जो था अद्वैत वेदांत के अंतर्गत आता है, अपने एक वस्तु को दूसरे ऊपर ढालना वो विवर्तित बाद में आता है। और विज्ञानवाद जो है बौद्ध दर्शन का है, तो बी भाग इसका सही रहेगा। एलिमिनेशन मेथड साथियों इन प्रकार इस प्रकार के प्रश्नों में सही रहता है। देखिए पूछा गया है ज्ञानस्य प्रत्यक्षत्वं को न स्वीक्रियते, कौन ज्ञान के प्रत्यक्ष आदि स्वरूप को स्वीकार नहीं करते हैं? तो साथियों ये जो मीमांसक हैं ये स्वीकार करते हैं, केवल न्यायिक नहीं मानते हैं, तो ए भाग इसका सही रहेगा, क्योंकि सभी और बाकी ऑप्शन सारे मीमांसा से ही हैं। अगले प्रश्न में पूछा गया है न्याय मते पदार्थत्वं किम अस्ति, कि पदार्थत्व जो है न्याय दर्शन में पदार्थत्व आदि स्वरूप है, ये क्या है? तो साथियों ये जाति आदि स्वरूप में आते हैं, जाति द्रव्य गुण कर्म इत्यादि जाति के अंतर्गत आता है। उपरति, ये जो उपरति है ये वेदांत दर्शन के अंतर्गत आने वाला विषय है। उपरति क्या होती है? तो निग्रहितम निग्रहित नाम इंद्रियाणाम विषयापकर्षक भाव, ये जो है ये इसका डी भाग आंसर सही रहेगा। इसके अलावा जो अग्रिम प्रश्न है उसकी तरफ देख लीजिए। कह जीवन मुक्तिम ना स्वीकरोति, ये साथियों अभी प्रश्न पूछा गया था पहले भी, जो पहले जीवन को स्वीकार करने इत्यादि में जो न्याय को हटाया था उससे इतर जो था, जो यहाँ पे मीमांसक है साथियों, ये हमने प्रश्न अभी दो तीन प्रश्न छोड़ के अभी पढ़ा, वहीं से ही प्रश्न है। अगले प्रश्न में पूछा गया है अधो निर्दिष्टेषु किम असत्यम अस्ति, इनमें से कौन सा गलत है? पूछा गया है जीवन मुक्ति रेव विदेह मुक्ति, बिल्कुल सही है तो सही है। इच्छा शक्ति नाम कारण रूप मनोमय कोश, इच्छा आदि स्वरूप का जो कारण होता है वो मन होता है, बिल्कुल सही है, भी सही है। सांख्य मते दशेंद्रियाणि भवन्ति, सांख्य दर्शन में दस इंद्रियां हैं, नहीं ग्यारह है, मन को भी वहां जोड़ा गया है, तो ये गलत है, असत्य पूछा है तो सी भाग इसका सही रहेगा। और वस्तु के ऊपर अवस्तु का आरोप होना अध्यारोप कहलाता है, यह भी सही है, सी ऑप्शन इसका सही रहेगा असत्य स्वरूप में। पूछा गया है कस्य प्रतिपादकम संज्ञा भवितुम अर्हति, इनमें से किसकी प्रतिपादिक संज्ञा हो सकती है? तो साथियों ये हो सकती है पहली, ये जो ए विकल्प है कृष अम श्रित सु, इसमें क्या बनेगा? कृष्णाश्रित कृष्णाश्रित स्वरूप बन जाएगा इसका। अगले प्रश्न है अग्निचित इत्यत्र उपधा संज्ञा, अल अलो अंत्यात पूर्व उपधा अलवर्ण, तो इसमें त हट गया, त से पूर्व क्या है ई, तो यहाँ पे इस तरीके से डी भाग इसका सही रहेगा, डी विकल्प। अगले प्रश्न में पूछा गया है पशूनाम रुद्रम यजते इत्यत्र पशूना पदे तृतीया सा वस्तुतः कस्मिन् कारणे कारके अस्ति। बोला कि पशुना रुद्रम यजते, पशुओं के द्वारा के द्वारा जो है पशुओं के माध्यम से के या पशुओं के द्वारा युद्ध को रुद्र को पूजा जाता है, यजन किया जाता है। तो यहाँ पे पशुओं, जो पशुना शब्द है के द्वारा किसके लिए कहा है, तो पशु इत्यादि यहाँ पे कार्य कर रहे हैं। किस चीज़ के लिए? कर्म आदि स्वरूप में कार्य कर रहे हैं, उन्हीं के द्वारा कर्म किया जा रहा है ना युद्ध के लिए, पूजने के लिए। तो इस तरीके से इसमें कर्म विभक्ति इत्यादि स्वरूप लगेगी। अग्रिम प्रश्न को देखिए, कहा है पुष्पाणि स्पृहयन्ति इत्यत्र पुष्पाणि, बोला इसमें पुष्पाणि में इसमें कर्म संज्ञा किसकी है, तो ईप्सितमम कर्तुरिप्सितमम कर्म, वहाँ पे ईप्सित कर्म हो रहा है इत्यादि स्वरूप में। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 29 का बी भाग सही रहेगा। अग्रिम प्रश्न पूछा गया है अव्ययीभाव समासे अव्ययम संज्ञायाम फलम किमस्ति। तो ये प्रश्न साथियों NET के लेवल का है, यह भी NET के लेवल का था, तो कमीशन में तो ये प्रश्न देखा जा चुका है, SET में भी देखा जा चुका है। NET के लेवल में स्वलोक इत्यादि इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। आज के भाग में 30 प्रश्न आप सबने हल किए। साथियों दिनांक 7 जुलाई से एक बार फिर से आप सभी को बता दिया जाए, निरंतर रूप से कक्षाएं संचालित हो रही हैं HP SANSKRIT के माध्यम से। तो यदि आप जुड़ना चाहते हैं, सीमित सदस्यों के साथ चलने का ही प्रयास है और संख्या बल पूर्ण भी होने वाला है, तो यदि आप जुड़ना चाहते हैं तो इस नीचे दिए गए संपर्क के सूत्र के रूप में इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं, ताकि आप आगामी कक्षाओं में जुड़ने में आप इन कक्षाओं का लाभ उठा पाएँ। नमो नमः साथियों।